अब दोस्तों आप सिंगल क्लिक से ही अपने सारे pc के डेटा को एक्सेस कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आपको किसी भी ड्राइव या फिर किसी भी फोल्डर में पर्टिकुलर नहीं जाना है, आप desktop से ही सारे फोल्डर को एक्सेस कर सकते हो। कैसे एक्सेस करना है सारा प्रोसेस मैं यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, लेकिन जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसी ट्रिक्स आपको मिलते रहेंगी मेरी चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गूगल में आना है, यहाँ पर टाइप करना है search everything और एंटर कर देना है। तो यहाँ पर जो पहली लिंक है इसके ऊपर क्लिक करना है। इस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों एवरीथिंग के यहाँ पर देखो डाउनलोड एवरीथिंग वाला जो ऑप्शन मिल रहा है, नीचे डाउनलोड इंस्टॉलर वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद एक ई एक्स ई डाउनलोड होगी, तो इसको हमें इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर हमें इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और एग्री कर देना है। फिर से यहाँ पर कोई सेटिंग्स में आपको चेंज नहीं करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है दोस्तों, कोई भी यहाँ पर आपको चेंजेस नहीं करना है जब तक आपका इंस्टॉलेशन नहीं हो जाता, आपको नेक्स्ट कर देना है और लास्ट में यहाँ पर फिनिश पे क्लिक करना है। तो आपका इंस्टॉलेशन है वो हो चुका है दोस्तों। अभी क्या करना है, अभी हमें desktop पर चले जाना है। तो हम desktop पर जाएंगे, यहाँ पर इस तरह का सिंबल आपको शो होगा, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर एक सर्च बार ओपन होगा और सर्च बार से यहाँ पर आप कोई भी फाइल एंड फोल्डर को एक्सेस कर सकते हो। बस आपको उस फाइल या फिर फोल्डर का नेम पता होना चाहिए। यहाँ पर आप जैसे ही नेम लिखोगे तो उस फाइल के सारे जो, अ, सर्चिज है वो आपको नीचे शो होंगे और जो भी फाइल आप ओपन करना चाहते हो, फोल्डर ओपन करना चाहते हो, यहाँ से डायरेक्ट आप राइट क्लिक करके या फिर इस पर क्लिक करके ओपन कर सकते हो दोस्तों। जी हाँ, बहुत ही ईजी है एक्सेस करना। आपको किसी भी ड्राइव में नहीं जाना, किसी भी फोल्डर में नहीं जाना, आप सिंगल क्लिक से ही सारा डेटा एक्सेस कर सकते हो desktop से ही। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों, क्योंकि ऐसे ही टिप्स आपको मिलती रहेंगी, ऐसे ही शॉर्टकट्स आपको मिलते रहेंगे मेरी चैनल पर।